मेरे माता पिता और मेरे बड़े भाय आकाश ने मेरी शादी सुरेंद्र से कर दी मेरी शादी आज से चार साल पहले इसी शहर में हुई थी तब मेरे मम्मी पापा जिंदा थी मेरा पती दुकानदार था काम अच्छा चल रहा था घर में मेरी सास थी और दो निंदे भी थी उ पती आकाश ने मुझे पहली रात को साफ साफ शब्दों में समझा दिया था कि उसकी माव बीमार रहती है उसके प्रती बर्ती गई लापरवाही को वह सहन नहीं करेगा मैंने पती के सामने तो हामी भर दी थी मगर अमल में नहीं लाई कुछ दिनों बाद सुरेंद्र ने आक कार दिया उल्टे ही उस पर ही नामर्दी का आरोप लगा दिया आकाश ने अपने उपर नामर्द होने का आरोप सुना तो वह सुरेंद्र के साथ डॉक्तर के पहुचा अपनी डॉक्तरी जांच करा कर रिपोर्ट उसके सामने रखी तो सुरेंद्र को मुझ पर बहुत ही ग और अपने दोस्तों के साथ मोबाइल पर बाते करना जारी रखा आखिरकार जब आकाश को अपनी दुकान बंद करके अपनी मां की देख भाल के लिए घर पर रहने को मजबूर होना पड़ा तब उसने अपनी आँखों से देखा कि मैं कितनी देर तक मोबाइल फोन पर न जाने किस किस से बाते करती थी एक दिन आकाश ने मुझसे पूछी लिया कि मैं इतनी देर से किस से बात कर रही थी पहले तो मैं कुछ भी बताने को तयार नहीं हुई पर जब आकाश गुस्से से भर उठा तो मैंने अपने भाई सुरेंद्र का नाम लिया उसे समय तो आकाश खामोश हो गया क्योंकि उसे मां को अस्पताल ले जाना था जब वर टैक्सी से अस्पताल के ओर जा रहा था तब उसने सुरेंद्र से पूछा तो उसने इंकार कर दिया कि उसके पास मेरा कोई फोन नहीं आया था आकाश दो घंटे बाद घर वापस आ गया तो मुझको मोबाईल फोन पर खिलखिला कर बाते करते देख बुरी तरह सुलग उठा था उसने तेजी से लपक कर मेरे हाथ से मोबाईल चीन कर चार पांच भू से जमा दिये मैं चीकती चिलाती पास पर उसकी औरतों को अपनी मदग के लिए बुलाने को घर से बाहर निकल आई आकाश ने उसी नंबर पर फोन मिलाया जिस पर मैं बात कर रही थी दूसरी तरफ से किसी अंजान मर्द की आवाज आई आकाश की आवाज सुनते ही दूसरी तरफ से कनेक्शन कर गया आकाश ने दोबारा नंबर मिलकर पूछने की कोशिश की तो दूसरी तरफ से मोबाईल स्वेच ओफ हो गया आकाश ने मुझ से पूछा तो मैंने भी सही जवाब नहीं दिया आकाश का गुसे से भरा चहरा भयानक होने लगा उसके जबड़े भीचने लगे वह ऐसी आशिक मिजाजी कतई सहन नहीं करेगा मैं घबड़ा उठी मुझे लगा कि अगर मैं आकाश के सामने रही और किसी दोस्त का फोन आ गया तो यकीनन मेरी खेरियत नहीं मैंने उसी सम जरूरी सामान से अपना बैग भरा और रात को अपने माई के आ गई सुरेंडर गहरी नींद में सोया हुआ था मेरी भावी गीता ने उसे जगाने की कोशिश की वह इतनी उची आवाज में बोली थी कि साथ में सोया उसका चार साल का बेटा अभे भी जाग गया था वह डर भी पर भरक उठा बरस पड़ा बाहर गेट पर कोई खड़ा है जोर जोर से दोर बेल बजा रहा है पता नहीं इतनी रात को कौन आ गया मुझे तो डर लग रहा है भावी ने घबराये आवाज में बताया अरे इसमें दरने की क्या बात है गेट खोल कर देख लो तुम ही ज जाकर देखो मुझे तो डर लग रहा है पता नहीं कोई चोर दाकु ना आ गया हो तुम भी हाथ में डंडा लेकर जाना भावी ने सहमी आवाज में सलाह दी सुरेंद्र ने चार पई छोल दी उसने एक डंडा उठाया गेट के करीब पहुंचकर गेट के उपर से जांक कर देखा तो कहां पर उठा बाहर में ख़़ी सिस्क रही थी सुरेंद्र ने हिरानी भरे लहजे में पूछा आरे पलक तू घर में तो सब ठीक है न मैं कुछ नहीं बोल पाई बस गहरी गहरी हिचक्या लेकर रो पड़ी सुरेंद्र ने देखा कि मेरे चेहरे पर मारपीट के निशान थे सिर के बाल बिखरे हुए थे सुरेंद्र मुझको बैडरोम में ले आया वह बार बार मुझसे पूछने की कोशिश कर रहा था ऐसा क्या हुआ कि उसे आधी रात को अपना घर छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा भाभी ने बढ़ा सा मूर बनाया और पै पुराल जाने से मना कर दिया कई महीनों तक में अपने मायके में ही रही आकाश भी मुझे लेने नहीं आया इसी तना तनी में एक साल गुजर गया आखिरकार आकाश ही मुझको लेने आया उसने शर्थ रखी कि मुझको मन लगा कर घर का काम करना होगा और पराय मर्दों से मोबाइल फोन पर बेवजह बाते नहीं करेगी सुरेंद्र ने बहुत समझाया मगर मैं नहीं मानी मेरा तलाक हो गया सुरेंद्र ने मेरे लिए दो लड़के देख मुझे वह पसंद नहीं आये दर असल मैंने एक लड़के को पसंद कर रखा था उसका नाम अमित था वह एक थेकेदार था वह बिलडिंगों का थेका लेकर उसे बनाता था उसका थेका शहर में कई जगर चलता था वह शहर का बदनाम अपरादी था मगर मुझे को पसंद था काफी और से से मेरा उस थेकेदार अमित से इश्क चल रहा था अमित सुरेंद्र को भी पसंद नहीं था मगर इश्क में आन्धी मेरी जिद के सामने वह मजबूर थी मेरी शादी अमित से करा दी गई जब मैं उसके घर आई तो मैं बहुत खुश थी पहली रात को ही अमित ने मुझको अपनी बाहों में कस कर मुझे जी भर कर प्यार किया पूरी रात हम दोनों एक दूसरे पर प्यार लुटाते रहे अमित की कुछ बुरी आदते थी जो मुझे बिलकुल पसंद नहीं थी मैं उसे समझती थी लेकिन वह नहीं मानता था अमित का थेकेदारी में केवल दस पैसे का हिस्सेदारी था बाकी नबे पैसे दूसरे हिस्सेदार थे उसकी कमाए लाखों में नहीं हजारों रुपे में थी लेकिन वह जुआ खिलने और शराब में ही सारे पैसे खर्च कर देता था वह मुझको खर्चा नहीं दे पता था आप तो मुझको पेग भरने के भी लाले पढ़ गए मैने अमित से अपने खर्चे की मान रखी तो उसने जिस्म बेचकर पैसे कमाने का रास्ता दिखाया मैने मना किया तो अमित ने घर में ही शराब बेचने का रास्ता सुझा दिया अब मैं करती भी क्या अपना माय का भी मैंने गवा लिया था जाती भी कहां मैंने शराब बेचने का धंधा शुरू कर दिया मेरा जवान गदराया शरीर देख कर मन चले शराब खरीद ने मेरे पास आने लगे मेरा कारोबार अच्छा चल निकला अमित को लगा कि मैं खूब माल कमा रही हूँ तो उसने मुझसे पैसे मांगने शुरू कर दिये मैंने पैसे देने से इंकार कर दिया उसे रात हम दोनों में जगडा हुआ रात को मैंने जमा किये तम एक नई जिन्दगी शुरू करूंगी दोस्तों कहानी कैसी लगी कमेंट में बताएं हमारे चैनल को लाइक करें और शेयर करें